Hi everyone, again welcome to Testbook super coaching platform. तो बच्चों, आ, जैसे कि स्कोर कार्ड आउट हो चुका है और स्कोर कार्ड के बाद बहुत सारे कमेंट्स, बहुत सारे मैसेज मुझसे आए हैं कि सर मेरा स्कोर थोड़ा कम आ रहा है। ठीक है, किसी का स्कोर बहुत अच्छा भी आया है, बट कुछ एस्पिरेंट ऐसे हैं जो बार-बार कह रहे हैं कि सर आ, कुछ क्वेश्चंस में सिली मिस्टेक्स होने की वजह से मेरा स्कोर कम आया है, अब मैं क्या करूं, मेरा सेकंड अटैम्प्ट था, मेरा थर्ड अटैम्प्ट था, किसी ने कहा मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था। तो बच्चों देखो, मैं बार बार ये कह रहा हूँ आपको, देखो रिजल्ट पे फोकस नहीं करना है, रिजल्ट बाय डिफ़ॉल्ट आपको देखने के लिए मिलने वाला है, बट हमारा फोकस है बहुत सारे कॉन्सेप्ट को सीखना, नई नई चीज़ों को सीखना। ठीक है, क्योंकि अगर आप सोचोगे कि नहीं मेरा इस बार रिजल्ट नहीं आया, मैं छोड़ देता हूँ, अब मैं दूसरी चीज़ें करना शुरू कर दूंगा, मैं कुछ जॉब के लिए अपॉर्चुनिटी के लिए देखना शुरू कर दूंगा, या मैं कोई कंपनी में अप्लाई कर दूंगा, मैं सिंपल सी बात कहता हूँ बच्चों, यहाँ से तो आपकी लाइफ शुरू हुई है। अगर आपका फर्स्ट अटैम्प्ट था तो कमेंट बॉक्स में मुझे पुट करिएगा, अगर आपका सेकंड अटैम्प्ट भी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पुट करिएगा कि मेरा ये सेकंड अटैम्प्ट था, मुझे मग काम, कम Marks आए। अब आपको करना क्या है, देखिए हमें अब सबसे पहले आपको अपने आप में से डीमोटिवेशन को निकालना है। ठीक है, इसका मतलब है आपको कम Marks आए, इसका मतलब आप क्वालिफाइड नहीं कर सकते हो, ऐसा है नहीं। कम Marks आने का रीज़न भी ये रहता है कि आप आने वाले टाइम में रैंकर बनने वाले हो। कम Marks आ गया आपको इस बार और आप पढ़ाई कर रहे हो तो देखना आगे आने वाले टाइम में आप रैंकर बन के उभरोगे। और अभी तो अपॉर्चुनिटी का पहाड़ आने वाला है, अभी तो ये सिर्फ एक Exam हुआ है, अभी तो अपॉर्चुनिटी का पहाड़ आपके सामने आ रहा है। ठीक है, और आज देखो सितंबर ख़त्म होने में है, अभी 15 सितंबर आज आ चुकी है, आधा मंथ सितंबर का चल चुका है। ठीक है, और अक्टूबर, नवंबर, फिर दिसंबर में एक बहार आपको वापस से देखने के लिए मिलेगी CSIR की। ठीक है, अब आपको क्या करना है, यहाँ आज इस बार जो आपके Marks कम हुए हैं किस रीज़न की वजह से हुई है, जब आप Exam हॉल में बैठे थे तो आपने क्या सोचकर अपने Exam हॉल को दिया है, है ना, Exam के अंदर दिया है, Exam में कौन सी गलती की वजह से आपको मिस्टेक हुई है, सिली मिस्टेक्स किस गलती की वजह से हुई है, कौन से टॉपिक से आपके ज़्यादा क्वेश्चंस रॉन्ग हुए हैं, कौन से टॉपिक से आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस बने हैं, ये सब आपको अपने एक पेज पर लिखना है। ठीक है, एक पेज बनाना है और एक पेज पर आपको इस टाइप से लिखना है। ठीक है, एक साइड में आपको करेक्ट और इनकरेक्ट लिखना है। ठीक है, एक साइड में आपके कौन-कौन से टॉपिक से करेक्ट हुए हैं क्वेश्चंस, है ना, कौन-कौन से टॉपिक से आपके करेक्ट हुए हैं, और एक साइड में लिखना है इनकरेक्ट।
ठीक है, इनकरेक्ट। और इनकरेक्ट कौन कौन से टॉपिक से हुए हैं, ज़्यादा कौन से टॉपिक से इनकरेक्ट हुए हैं, आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। मान के चलो कि कोई टॉपिक है, आपने टॉपिक लिख देना है, तो यहाँ से इतने क्वेश्चंस करेक्ट हुए और यहाँ पे टॉपिक लिखना है इतने क्वेश्चन इनकरेक्ट हुए, यहाँ पे इतने टॉपिक लिखना है, यहाँ पे इनकरेक्ट हुए, ठीक है, चाहे वो ऑर्गेनिक हो, इनऑर्गेनिक हो या फिजिकल, ठीक है, एनालाइज करना है। अब जो टॉपिक से ज़्यादा इनकरेक्ट हुए हैं, अब उस पर मेहनत आपको करनी है, क्योंकि जो टॉपिक पे करेक्ट हुए हैं इसका मतलब वो तो परफेक्शन है आपके अंदर, वो परफेक्शन आपके अंदर है। बस आपको थोड़ा सा एनालाइज अपने आप को जो इनकरेक्ट हुए हैं, जिसमें आपकी सिली मिस्टेक्स हुई है, उन टॉपिक्स को प्रॉपर रिवाइज करना है। और आपके पास अभी देखो अब, अ, नवंबर है, सितंबर का लास्ट, अ, 15 डेज है, फिर अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर है, तो पूरे तीन तीन मंथ आपके पास बाकी है, 3 मंथ आपके पास है और 3 मंथ में प्रॉपर रिवीजन आप अच्छे से कर सकते हैं, रिवीजन हम अच्छे से कर सकते हैं। और अभी एक ही एग्जाम नहीं आने वाली है, अभी CSIR NET December examination आपको देखने मिल रही है, ठीक है। T F I R, T F R December आपको देखने के लिए मिलेगा, एक नहीं है, ठीक है। गेट फरवरी है ना, फरवरी के अंदर 2025 फरवरी के अंदर आपको गेट मिल रहा है, बीआरसी आपको मार्च के अंदर मिल रहा है, ठीक है। सेट भी जल्द ही आपको, यानी मैंने तो यहाँ पे जैन लिखा है, जैन, ठीक है, जैन के अंदर हो सकता है या फैब के अंदर वापस से आपको set exam भी देखने के लिए मिलेगी। तो इतने सारे एग्जामिनेशंस आपको आने वाले हैं, तो ये तो अपॉर्चुनिटी का पहाड़ है। तो अभी आपको डिमोटिवेट नहीं होना है। आपको जब भी लग रहा है कि यार मुझसे नहीं हो पाएगा, जब आपके अंदर ये फीलिंग आ रही है कि मुझसे नहीं हो पाएगा, इसका मतलब आपका रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। तो आपको कम Marks आए इस बार, स्कोर कम आया, don't worry बच्चों, है ना, don't worry, ठीक है। अपने आप को मोटिवेटेड करो, ठीक है, मोटिवेटेड करो और फिर एनर्जी के साथ स्टार्ट करो, क्योंकि आपको चांस मिला है और परफेक्शन बनने का और टॉपिक के अंदर परफेक्शन आने का। क्योंकि आप क्वालिफाइड हो बाद तो असिस्टेंट प्रोफेसर की तरफ जाओगे, क्वालिफाइड हो बाद रिसर्च के अंदर जाओगे, क्वालिफाइड हो बाद आप कोई इंडस्ट्रीज के अंदर जा जाओगे, है ना, कहीं ना कहीं जाने वाले हो, और वहाँ पे आपको परफेक्शन के साथ काम करना है। और परफेक्शन कब आएगा? जब बिल्कुल, तो जब घिसता है ना, जब आपने ना डायमंड जो बनता है, diamond 2000 degree Celsius temperature, 2000 atmosphere pressure जब उस पर आता है, जब जाके वो डायमंड बनता है, है ना, जब बहुत घिसता है, बहुत घिसता है, है ना, जब जाके वो बनता है, है ना। तो जो जितना ज़्यादा घिसता है उतना ज़्यादा चमकता है, जो जितना ज़्यादा घिसता है उतना ज़्यादा चमकता है। तो आपको डरना नहीं है। और मैं श्योर हुआ आप लोगों के लिए, जो लोग मेहनत करते थे, मुझे पता है कि जो जो लोग मुझे, जिन्होंने मुझे मैसेज किए हैं, मुझे कमेंट्स किए हैं, मेरे को बात की है मेरे से कि सर ऐसे मेरे से गलतियाँ हुई है, इतनी गलतियाँ मुझसे हुई है जो नहीं होनी चाहिए थी, तो बच्चों आपका रिजल्ट लगने वाला है, क्योंकि गलतियों से ही हम सीखते हैं और गलतियों से सीखेंगे जब भी जाकर हम एक बड़े और अच्छे सक्सेसफुल पर्सन बन पाएंगे।
ठीक है। तो गलतियों को सीखना है, गलतियों से सीखना है और आगे बढ़ना है। लाइफ उसी का नाम है और ये अपॉर्चुनिटी आपको इसी सिक्स मंथ के अंदर आपको मिल रही है। देखो ये सिक्स फाइव मंथ के अंदर इतने सारे एग्जामिनेशंस आप तक आने वाले हैं, तो ये अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। और एक गुड न्यूज़ आपको मैं देना चाहता हूँ कि इस अपॉर्चुनिटी में हम आपका साथ देने के लिए jrf बूस्टर कोर्स भी लेकर आ रहे हैं। कमिंग जून आपको दिखाई दे रहा है ना, तो jrf बूस्टर कोर्स भी आ रहा है आपके लिए, जो आपको दिसंबर में भी हेल्प करेगा, जो आपके गेट में भी हेल्प करेगा और जो आपके सेट में भी हेल्प करेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको इसको एनरोल करने के लिए एक तो डिस्क्रिप्शन में दिए Google Form को फिल करना है, या फिर डायरेक्टली आप जा सकते हो वेबसाइट पे। यहाँ पे आपको सर्च करना है टेस्टबुक डॉट कॉम, ठीक है, टेस्टबुक डॉट कॉम, ठीक है। और यहाँ पे जाकर आपको सुपर कोचिंग दिख रही है। सुपर कोचिंग में यहाँ पे अपने गोल्स को सर्च करना है, जान के चलो CSIR NET and GATE, है ना, गेट, ये सर्च कर लेना, ठीक है। जैसे आप क्लिक करोगे तो ये आपका ओपन हो जाएगा, लाइफ साइंस, केमिकल साइंस, ठीक है। आप इस पर क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो आप तो CSIR NET SET वाला भी कर सकते हो, इसमें सारा अपॉर्चुनिटी सेम ही मिलेगी, ठीक है। तो सी एस आर को मैंने आपने क्लिक किया, यहाँ पे लेकर गए, ठीक है। यहाँ पे जाओगे तो एकदम से फीस आपकी कम दिखाई देगी आपको, ठीक है, यहाँ पे। और इसको भी आप कम कर सकते हो, ठीक है। जैसे आप पर क्लिक करोगे, यहाँ पे इनरोल में जाकर अप्लाई कूपन कोड यहाँ पे आएगा, इसको करोगे यहाँ पे अप्लाई कूपन कोड आएगा। जैसे मैं यहाँ पे नंबर डाला, रजिस्ट्रेशन नंबर डाल रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। जैसे रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देता हूँ मैं, तो यहाँ पे एक मुझे ओटीपी मिल जाता है, ठीक है। जैसे मुझे ओटीपी आ गया एक अभी टेक्स्ट बुक की तरफ से, ठीक है। अब ये ओटीपी यहाँ पे डाल देता हूँ five nine zero three two zero two है, ठीक है। आप यहाँ पे क्लिक करोगा तो ये पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे अप्लाई कूपन कोड में जाकर आप अगर और लीस्ट फीस चाहते हैं तो यहाँ पे आप N A D double E M add कर सकते हैं, नदीम अप्लाई करने पर फिर आपका और कम हो जाएगा, ठीक है। सेकेंड है यहाँ पे आप पास प्रो यानी टेस्ट सीरीज भी ले सकते हो, सिक्स ट्वेंटी नाइन की test series, yearly test series है आपकी, ठीक है। आप बैच में भी इनरोल कर सकते हो इसको, ठीक है। बैच में जाकर भी आप इनरोल कर सकते हो, ठीक है। ये आपने अप्लाई कूपन कट करने पर यहाँ पे इतना आ गया आपका, ठीक है। यहाँ पे आपने गए, यहाँ पे अप्लाई कूपन कोड करने पर नदीम डाला तो ये फीस आपकी आ गई। और इसको आप थ्री इंस्टॉलमेंट के अंदर भी पे कर सकते हैं, ठीक है। थ्री इंस्टॉलमेंट के अंदर भी आप इसको पे कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जाके आपको पे कर लेना है। अगर एक, एक इंस्टॉलमेंट पे नहीं करना है, मान के चलो तीन इंस्टॉलमेंट पे करना है, तो आप यहाँ पे तीन इंस्टॉलमेंट आपको दिया है, यहाँ पे जाके क्लिक करें, हो जाएगा आपका, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। बट jrf बूस्टर कोर्स आपका रेफरेंस बुक्स के क्वेश्चंस और उसके शॉर्ट ट्रिक्स, साथ साथ में नए नए जो भी कॉन्सेप्ट पूछे जा रहे हैं वो सब हम लेने वाले हैं। तो अगर आपको और बूस्ट करना है अपने प्रिपरेशन को तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे इस कोर्स को, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। और आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो टेलीग्राम के ऊपर, ठीक है। तो जो भी कहीं से भी परचेस करो, ऑफिशियली थ्रू जाना है, ठीक है, किसी नंबर के थ्रू नहीं जाना है, मैं आपको पहले कह रहा हूँ, ऑफिशियली वेबसाइट थ्रू जाके ही आप अपने, अ, कोर्स को ज़रूर लें, ठीक है। अगर कोई भी क्यूरीज आती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पुट करें, ठीक है। कोई भी क्यूरीज, कोई भी डाउट्स आता है, बट बिल्कुल भी डीमोटिवेट मत होइए, ठीक है। मैं श्योर हूँ कि आपका रिजल्ट लगने वाला है बच्चों, ठीक है। बस आपको कंसिस्टेंसी पढ़ाई करनी है, चाहे वाई टी से हमारे करिए, ठीक है, चाहे मास्टर क्लास से करिए, चाहे हमारे साथ पेड के साथ आप ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। बट हर जगह पे आप हम आपकी हेल्प करने के लिए रेडी है बच्चों, ठीक है। चलिए फिर ज़्यादा टाइम ना गंवाएं, मिलते हैं अगले सेशन के अंदर। Stay healthy, stay happy, thank you so much. अपना ख्याल ज़रूर रखिए, बाय बाय।